तुला रासी के प्यार और सफलता जी हाँ यदि आप तुला रासी के हैं तो आपने शिंद रहें यह वीडियो सिर्फ और सिर्फ तुला रासी के जातक जातिकाओं के लिए होने जा रही है कि वास्तों में पूरे सं 2023 में आपका प्यार कहां रहेगा और उस प्यार के जरिये कैसे आप सफलता प्राप्त कर सकते हैं इस बात पर यह वीडियो अधारित है आप हमारे साथ इस सफने बने रहें आपका बहुन बहुन धन्यवाद आईए प्रारम करते हैं जहां पर साथ नंबर रासी लिखी है यही तुला रासी का अंक होता है साथ नंबर अर्था तुला रासी क्योंकि रासी चकर के साथवी रासी है पड़ती है अब यह साथ नंबर से जो पाँचवी रासी होती है यही आपका प्यार का भाव है यही आपके प्रेम का भाव है अब यहां से गिने एक, दो, तीन, चार, पाँच, पंचम भाव पंचम भाव ही आपकी प्यार है अब इस प्रेम भाव पर जो गरा बैठेंगे जो इस भाव के स्वामी होंगे उनका बड़ा रिलेसन आपके जियोन में आपके प्रेम से हो जाएगा और यहां पर देखेंगे कि यहां 11 नमबर लिखा है मतलब सनी देव आपके प्यार के स्वामी हो गए आपके प्रेम के स्वामी हो गए अब सनी देव कहा है तो 17 जन्वरी से सनी देव और इसी भाव पर भी दिमान है मतलब पूरे के पूरे सन 2023 में सनी देव यहीं रहेंगे अब पूरे आपके प्यार और सफलता का स्रे चला जाता है सनी देव के हाथ में तो अब सनी देव कहां-कहां आपको इंगेज रखेंगे आपको कहां-कहां आपकी प्रेम रहेंगी देखिए एक बात समंदर बहुत जरूरी है कि जहां हमारा प्रेम रहेगा वही हमारा मन होगा और जहां हमारा मन होगा वही हमारी कर्म होगी और जहां हमारा कर्म होगा वही हमारी सफलता होगी इसलिए प्रथम जो पड़ाव आता है वह प्रेम का आता है तो यहाँ पर सनी देव आपके पंचम भाव पर है, पंचम भाव ही वह इस्थान है, जिस इस्थान से जूड़ कर आप शाहिन न चाहें, उस इस्थान से आपको प्रेम करना ही पड़ेगा, और आप उस भाव से प्रेम कर रहे हैं, तो पंचम भाव कहेगा, तो पंचम भाव है आपके education का पंचम भाव है आपके love relation का पंचम भाव है आपके निवेस का पंचम भाव ही है आपके technology का तो इन सभी इस्थानों से आपको प्रेम रहेगी आप ऐसा समझें अब पंचम भाव है करम से समझते हैं इस बात को पंचम भाव जो होता है आपके education का यदि आप कोई सिक्षा अर्जन कर रहे हैं या सिक्षा गरहन कर रहे हैं तो यह सबसे अच्छा साधन होगा सबसे अच्छा समय होगा कि आप सिक्षा अर्जन करके उस पर सफलता प्राप्त करें देखें लर्निंग के लिए कोई उम्र नहीं होती कोई बंधन नहीं होता इसके दो स आपका प्रेम है यहीं आपका मन टिका हुआ है और यहीं वह सफलता का प्रथम मारग हो गया दूसरा भाव होता है यहीं आपके निवेस हो गया अब यदि कोई निवेस का प्रयोजन आपने रखा है भी तो उस निवेस से आपको बेहतर परिणाम मिलेंगे भविस में यह सुनिश्चित करेगी इस सनी का जब टांजिट होगा अपने से की दरिष्टी होगी या टांजिट होगा दौदा सभाव पर अब जब सनी जो यहाँ पर है तो यहाँ से आपके निवेज की बाते ही सीर्फ कर रहे हैं। उसे प्रतिफल प्राप्त करें। आपकी समस्ते का समधान की समभावना बढ़ जाएगी। आपका प्रेम ही है। आप देखेंगे सबसे जदा आपका लगाव बढ़ जाएगा अपने संतान पर। यही पंचम भाव जो होता है, सबसे मुख्य भाव होता है इस सारे कुंडली में। क्योंकि यही वह भाव होता है जिसे लक्षमी भाव कहा जाता है। इसलिए इस समय पर आपके आर्थिक द्रिष्टी कोंड से भी यह जो है आपका प्रेम की संभावना आर्थिक लक्ष को प्रापती के लिए बहुत ही पॉजिटिव यहाँ पर हमें दिखाई पड़ती है। अब सनी की द्रिष्टी की बात करते हैं। सनी दिव यहाँ से अपनी तीसरी द्रिष्टी दे रहे हैं सात्व भाव पर। लव रिलेशन जो है वो बहुत अच्छे हो जाएंगे। आप देखेंगे बहुत दिनों से जो तकरहा चलती है वो अच्छे हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि यही पर आपका प्रेम बैठा है। आप अपने जीवन सात्य से बहुत ज़्यादा प्रेम करने लगेंगे। तो आपके प्रेम कहां चली गई? आपकी प्रेम चली गई है आपके बिजनेस में। क्योंकि यहां से जो सब्तम भाव है यह बिजनेस का भाव है तो जब बिजनेस में हमारा प्रेम रहेगा तो जाने अन जाने चाहे अन चाहे हम अपने बिजनेस से जुड़ा हुआ ही काले करेंगे क्योंकि हमारा प्रेम है उस भाव पर हम उसे प्रेम करेंगे उसके ग्रोथ के लिए अनेक आउसा तरास करेंगे किन-किन संभावना से उनमें ग्रोथ हो सकती है इसका प्रयास करेंगे उस बिजनेस को बहतर बनाने के लिए हम कोई बड़ा विकल्प चुनेंगे हो सकता है कोई नवीनी करण कर दे अपने बिजनेस पे क्यों क्योंकि आपका प्यार वहाँ है तो आपका मन दी जाएगा मन गया है तो आपके सरीर भी वहाँ जाएगे कारे में लगेंगे और जब कारे अच्छे से हो गया तो आपको सफलता भी यहीं से मिलनी है अब यहाँ से सनी की बात करते हैं सनी देव यहाँ से अपनी सात्वी द्रिष्टी सीधे लाव भाव पर दे रहे हैं प्यार कहा हो गया भई प्यार आपके लाव इस्थान पर हुआ है मतलब आपको सबसे ज़्यादा अपने लाव की चिंता रहेगी और चिंता ही नहीं आपको प्यार हो जाएगा अपने लाव से अप लाव से प्यार कैसे कहेंगे हर समय अपने लाव की चिंता रखना तो भई जिनता जहां अज रहेगा ब्यक्ति वहीं तो काले करेगा तो इसले सनी ने आपको एक अच्छा मौशर ये भी दे लिया आपके प्यार के लिए कि आपका प्रेम ही बठा दिया आपके एकादस भाव पर तो एकादस भाव जिन जिन छेतर का है वहाँ वहाँ आपका प्यार होगा एकादस भाव होता है लोगों के बीच रहने का अधिक जन समुदाय का, सोसल सरकल का इन सब छेतरों में आप देखेंगे आपका प्रेम बढ़ गया है आप वहाँ जाना पसंद करेंगे एकादस भाव हो गया यह जो भाव है एकादस भाव यह हो गया आपके जीवन में आपकी इच्छाओं का और जब जो आपकी इच्छाओं हैं उस भाव पर यदि सनी के दृष्टी हो जाए और वो भी प्रेम भाओं के स्वामी की आपके इच्छाओं में आपके प्रेम आ जाएंगे आप देखेंगे इस समय पर बहुत बड़े बड़े विकल्प आपके सामने आएंगे और उन इच्छाओं को पूर्ण करने के अनेक आउसर भी आप तलास करेंगे और उन आउसरों को किस प्रकार से क्रियानवित किया जा सके अपने जीवन पर इसका प्रभाव सबसे ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा इस टाइम पर क्योंकि सनी देव पूरे वर्स 2023 भर यहीं रहने वाले हैं कहीं जाने वाले नहीं इस दे तुलारासी के लोगों पर बहुत ज़्यादा इसका सकरात्मक प्रभाव पड़ेगा क्योंकि आपका प्यार और आपकी सफलता दोनों ही एक अधस भाव में हैं एक अधस भाव लाब का होता है इस दे लाब के दृष्टी कोर से ही बहुत अनुकुल है अब इस सनी की अगली दृष्टी की बात करते हैं जो सीधे पहुंसता है यहाँ पर दसवी दृष्टी एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नौ दस दसवी दृष्टी पढ़ती है आपके दृती भाव पर तो भाई आपका प्यार कहां गया आपका प्यार आपकी प्यार की दृष्टी गई है कहां गई है तो सेकेंड हाउस पर सेकेंड हाउस का है का सेकेंड हाउस होता है हमारे धन का हमारे पैसों का और सेकेंड हाउस ही होता है हमारे कौटुम का हमारे परिवार का तो भाई कौ सहा है तो उनकी सहाता करना चाहेंगे यदि परिवार में किसी को आप सकता है आपकी आप सकता है तो इस टाइम पर आप सबसे ज़्यादा उनका help करना चाहेंगे क्योंकि आपका प्यार है पुटुम भाव पर अब second house होता है आपके धन का तो भई धन आप साकरात्मक जाएंगे, पैसे लेने जाएंगे या पैसे निकालने जाएंगे तो दोनों ही कंडिशन में आपकी आर्थिक इस्तिति यहाँ पर सुधिर होते हुए दिखती है अब इस धन के भाव को अगर देखें तो सनी के दिरिश्टी धन भाव पर जाएगी तो आर्थिक रूप से आपको संपन बनाने के लिए सनी देओ स्वेम अपने आप आपको अनेक अनेक कारी कर आएंगे कारण यही है कि सनी की एक दृष्टी तो पढ़ रही है, साथ में सनी धनिश्ठा नक्षतर में अभी चल रहे है और धनिष्टान अक्षत्रक के प्रभाव से मंगल उनके स्वामी बनते हैं इस ती यह पूरा संदो या 23 जो है तुला रासी के जातकों के लिए धन दायक ब्यापाद में सफलता दायक ही होने वाला है अब इस सनी ने इसी सेकेंड हाउस के दृष्टी के साथ साथ सनी की एक और प्रभाव समझें सनी जहां बैठेंगे उस भाव पर आपका प्यार होगा हमने पहले ही कहा तो सनी यहां पर बैठे हुए पंचम भाव पर पंचम भाव मतलब सिर्फ आपके रिदय में आपके मन में इस साल पूरे प्रेम रहेंगे अधिक आप चाहा करके भी क्रोध नहीं कर पाएंगे क्योंकि सनी दे और लेडी जो डिले के कारक हैं हाँ नए लव रिलेसन में आपको प्रॉब्लम आ सकती है या हो सकता है कि आप जो नए सम्बंध किसी से आप रखना चाहें किसी इस्तरी पूरुष से तो उसमें प्रॉब्लम आ सकती है तो इस दिये सनी देव चाहा है कि आप जो है वो इस्थाई रखिए अपने प्रेम को और सफलता अर्जित कीजिए बाकी ग्रहों को समझने का प्रयास करते हैं राहु दे अल्रेडी सात्वे घर पर बैठे हैं तो राहु की किसी प्रकार से दिरिष्टी का संबंध यहाँ पर नहीं पढ़ रहा है कहा पर नहीं पढ़ रहा है आपके पंचम भाव पर रहों के साथ, आठ, नौ नहीं आया आप केतू को देखते हैं तो एक, दो, तीन, चार, पाँच हाँ केतू की दृष्टी आ रही है तो जब केतू की दृष्टी पंचम भावों पर आ गए मतलब प्रेम को कहीं न कहीं केतू भी प्रभावित किया तो आप केतू कैसा है, तो केतू जो है आध्यात्मिक ग्रह माना गया है तो आप देखेंगे तुला रासी के जातक इस साल आध्यात्मिक दृष्टी कोर से अपने आपको बहुत उन्नत महसूस करेंगे कारण केतू की दृष्टी, केतू जो है रासी में बैठता है उसी रासी के रंग रूप और उसके गुण को गरहन कर लेता है तो केतु यहाँ पर जब साथ ममने बैठा है मतलब तुला रासी में बैठा है तो तुला रासी के स्वामी कौन हो गए सुक्र हो गए, सुक्र कौन है सुक्र स्वैम जो है आप बहुत अच्छा कारे करेंगे जिसकेलिख कारेंगे? क्योंकि गेतू यहां पर बैठे हुए हैं सुक्र के रासी पर तो इसके प्रभावव से होगा क्या आप अपने सौंधर को निखानने के लिए प्रयास करेंगे तो सौंदर यदि मैं अच्छा नहीं दीख रहा तो अच्छा कैसे दिखूँ, में पास अच्छे कपड़े नहीं तो अच्छे कपड़े पहन करके मैं कैसे अच्छा दिखूँ और कितने बहुत से ऐसे रास्ते हैं जिन रास्तों का आप इस्कमाल करके अपने सरीर और अपने ब्यक्तित्व दोनों का विकास करेंगे क्योंकि लगन भाव आपका सरीर है और लगन भाव ही आपका ब्यक्तित्व है इन सारे घटना कर्म को समझने के बाद हम लोग समझते हैं गुरू के प्रभाव को कि वास्तों में गुरू का प्यार से कोई सम्मंध है क्या आपकी सफलता से कोई सम्मंध है क्या तो गुरू का साथवे दृष्टी बारवे घर पर कोई सम्मंध नहीं गुरू की नवी दृष्टी साथ आठ नौ दृती भाव पर है तो गुरू यहाँ पर प्रेम से सम्मन नहीं रखते परनतु हाँ सनी का सपोर्ट जरूर कर रहा है क्योंकि सनी गुरू तो गुरू है भई गुरू तो सभी ग्रहों के राजा माले गए तो इसने गुरू का सपोर्ट भी आपको निरंतर मिलेगा अब बहुत लोगों का प्रस्त हमसे एक बार आता है अभी पिछले वीडियो में आपने समने बहुत कमेंट किया है कि हमारे साथ 17 जन्वरी के बाद बहुत अच्छा होने वाला है आपने और कईयों ने बताया पर फली भूत नहीं हो रहा है तो देखिए इसका मूख के कारण ये हो सकता है कि एक तो आपकी जनम कुंडली में यदि सनी की स्थिती अच्छी नहीं है तो वहाँ पर प्रतिफल प्राप्त होने में कुछ विलम्ब लग सकता है क्यों? क्योंकि सनी देउता विलम्ब के कारण है सनी अर्थात सैने सैने जो ग्रह आगे बढ़ते हैं उसका नाम सनी है तो इसने इतने दिनों तक सनी ने 30 साल बाद आपके रासी में सनी देव पंचम पे आया है आपका प्यार बढ़ाने के लिए आपके सफलता देने के लिए और आप चाहेंगे आते सांत ही कोई बहुत बढ़ा चमतकार कर दे ये तो समधाव नहीं सनी देउता को समय दीजे वो आपके जीवन को परिवर्तन करने के लिए हैं पंचम भाव, प्यार को, सफलता को, आपके लाब को, धन को, उटुम को, व्यापार को इतने सारे जो समपूर जो छित्र हैं ये सब सनी ने अपने पास रखा है और यकिन मानिये कि सनी की इस तांजिट का जो प्रतिफ़ग है वो सबसे ज़्यादा तुलारासी पर ही मिलने वाली है अब आप इसे समझ गये होंगे अब इसमें हमने ये सब लिखा हुआ है कि कब-कब इनका परिवर्तन होगा आप इसे भी देख लेंगे जो हमने बता दिया है कि 30 अप्रेल 23 तक मीन में गुरू रहेंगे उसका फिर मेस में चले जाएंगे अब यहाँ पर राहु जो है 30 अक्टूबर तक रहेंगे मेस में उसके बादो मीन में आ जाएंगे और साल भर तो सनी देउता रहेंगे ही मुझे उमीद है आपने इस वीडियो को समझा होगा अपने प्यार को समझा होगा और उस प्यार के द्वारा कैसे हम सफलता प्राप्त कर सकते हैं इसको समझा होगा आने वारे दिनों में इसी प्रकार से बहुत ही ग्यानात्मक वीडियो आपके ले करके आते रहेंगे अपना प्यार आप हम पर ऐसे ही बनाये रखेगा इसी सुब कामनाओं के साथ आपने प्यार डूटाईए हम पर एक लाइक कीजिए करेंगे और जिससे जरुवत है उसे सेर कीजेगा सब्सक्राइब कीजेगा और बेल आइकन के दबा दीजेगा क्योंकि जब जब हम यह वीडियो फिर से दुबारा डालेंगे आपको एक नोटिफिकेशन मिल जाएगा आपके मोबाईल स्कीन पर तो आप सब का दीन जो है सदयो मंगल मैं हो सदयो आप जो है सफलता को प्राप्त करें आपका प्यार सदयो अमर रहे इसी सुब कामनाओं के साथ आप सबसे मैं विजा लेता हूँ नमस्का